नमस्कार, capital TV uttar pradesh देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। वाराणसी के ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी मामले में कोर्ट का बड़ा फैसला आया है। इस मामले में अदालत ने एक बड़ा निर्णय देते हुए मुस्लिम पक्ष की अपील खारिज की है। कोर्ट ने कहा कि Gyanvapi Masjid के भीतर सर्वे का काम पूरा कराया जाए और 17 मई को कोर्ट कमिश्नर इसकी रिपोर्ट अदालत में पेश करे। कोर्ट के इस बड़े और अहम फैसले से संत समाज में खुशी की लहर है। हिंदू पक्ष की बड़ी जीत हुई है। कोर्ट के इस अहम फैसले का स्वागत चारों तरफ हो रहा है। कोर्ट के इस फैसले पर हनुमानगढ़ी के संत राजू दास ने भी अपनी राय रखी है। क्या कहा है राजू दास जी ने, चलिए आपको सुनाते हैं।
ज्ञानवापी प्रकरण पर आज कोर्ट का फैसला आया है, स्वागत है। जिस प्रकार से आ, ऐसे लोग जो नहीं चाहते थे कि इसकी वीडियोग्राफिंग हो, सर्वे हो, आज कोर्ट ने सख्ती पूर्वक कह दिया डीएम और प्रशासन महोदय को, और एक लोग को चेंज करना था और चेंज ना करके एक लोग और बढ़ा दिया कि ये दोनों कमेटी में रहेंगे, एक नहीं रहते तो एक कराएंगे, दोनों नहीं रहते फिर भी सर्वे होगा। सत्रह तारीख तक रिपोर्ट पेश किए जाए, ये स्वागत योग है। कष्ट इस बात के कि जिस प्रकार से सरकारी काम में बाधा देने का काम एक भीड़ के द्वारा की जाती थी, इसमें कोर्ट ने सख्त आदेश दिया डीएम को, अगर कोई ऐसा करता है तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करे, उसके खिलाफ एफआईआर करें। तो मुझको कोर्ट के ऊपर विश्वास था और नमः पार्वती पते, हर हर महादेव, हिंदू जनभावना उससे जुड़ा हुआ है। क्योंकि आप जब ज्ञानवापी परिसर को देखेंगे तो आपको सीधे दिखेगा कि यह पौराणिक मंदिर है। चाहे पीछे का आकार देखिए, चाहे आगे नंदी भगवान को देखिए, चाहे जिस गौरी मैया की पूजन के लिए जो परिसर में है, जो बंद कर दिए गए थे, इस चीज को लेकर देखिए तो कोर्ट का आदेश सराहनीय है। और मुझको लगता है कि उत्तर प्रदेश के प्रशासन उसको सख्ती से पालन करेगा। अब जो अराजक तक तत्व के लोग थे, जो बाधा उत्पन्न करते थे, अब वो बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे, ये मुझको विश्वास है।
तो हनुमानगढ़ी के संत राजू दास ने भी कोर्ट के इस अहम फैसले का स्वागत किया है। चारों तरफ खुशी की लहर है और इंतजार है तो बस कोर्ट के फैसले का। कोर्ट ने साफ कह दिया है कि मस्जिद के चप्पे चप्पे का सर्वे होगा। कोर्ट ने इस कार्रवाई को सख्ती के साथ पूरा करने का आदेश दिया है। साथ ही कोर्ट ने कमिश्नर के साथ दो नए वकील भी जोड़े हैं। कोर्ट ने कहा कि जब तक मस्जिद के कमीशन की कार्रवाई पूरी नहीं होती तब तक सर्वे जारी रहेगा। हालांकि सत्रह मई को सर्वे की रिपोर्ट को कोर्ट में सौंपना है। अब देखना होगा आगे क्या कुछ अहम फैसला लिया जाता है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।